बिसमिल्लाइ रामान रहीम, असलाम अलेकुम, वेलकम टो इंटेली लॉजिक्स, आज के इस लेक्चर में हम चेक बॉक्स को डिसकस करेंगे, चेक बॉक्स क्या चीज़ है, बेसिकली, चेक बॉक्स हमें अलाव करता है कि हम सेलेक्ट करें एक या एक से ज़्यादा आप्शिन को from a set, means एक set of options में से एक group of options से आप क्या कर सकते हैं, multiple selection जो हैं कर सकते हैं, और checkboxes को हम normally vertical order में show करते हैं, vertical form में, जो application हम बनाएंगे, उसका output कुछ इस तरह होगा, कि यहां पर heading होगी, programming languages you know, और उसके बाद C++, Java, Python, Swift, यह languages, programming languages हम checkboxes के तुरू शो करेंगे, फिर जब यहां से मैं let's say Java select करता हूँ, और Python select करता हूँ, जो हम show पर click करेंगे, तो यह जो text view है, यहां पर हमें, यह languages, यह selection show ह हो नीचे है, यह let's say, मैं Swift भी select करता हूँ, so, यह show होगा, और आप इसको deselect भी कर सकते हैं, और let's say, यहां से just C++ select करते हैं, तो आपको C++ दिकाई देगा, so, जितने आपने selection की होगी, वो selection जो है, हमको नजर आएगी, so, first of all, हम आएंगे, XML की तरफ layout design करेंगे, और उसके ब जिस्ट जो layout है, interface है, यह define करेंगे, और इससे अगले lecture में फिर हम इसमें functionality एडिट करेंगे, so, आते हैं Android Studio में, application unready Mac हमारे पास है, और इसमें जो just main activity है, उसकी java file है, और XML file है, और XML file में हमारे पास linear layout है, orientation vertical है, उसकी padding जो है 16 dp है throughout, और उसमें just एक text view है, और text view में final text view लिका हुआ है, तो इसको हम change करके लिखते हैं, programming languages you know, और आप इसको bold भी कर सकते हैं, और इसका जो text color है, उसको भी change कर सकते हैं, let's say, text color और इसको हम blue बना देते हैं, red, green और blue लिए f, और अगर आप इसका text style change करना जोते हैं, तो इसको भी आप bold कर सकते हैं, अब इसके बाद हमें चाहिए 4 check boxes, लेकिं यहां पर margin भी हम define कर लेते हैं, margin bottom और इसको मैं करता हूँ 16 dp, तके इसके नीचे जो check boxes आएंगे, so, इसका margin इसे कितना हो 16 dp हो, check box, और width और height है, so, इसको match parent और wrap content कर देते हैं, और text इसका कर देते हैं, c++, so, आप यहां पर देख सकते हैं, कि हमारे पास एक जो check box है, वो बन गया है, और उसमें हमने c++ शो कराया है, अब इसकी जो important property है, वो id है, क्योंकि इसी id के तरू हम फिर इसको access करेंगे, java की code में, so, इसको मैं कहता हूँ, c++, meaning full नाम देते हैं, ताकि फिर हमें code में असानी हो, इसके बाद हमें एक दूसरा check box चाहिए, और इसको भी आप जो width है, match parent और height wrap content कर दें, और इसका जो text है, वो हमारे पास हो जाएगा, java, और यहां पर हमारे पास इसकी जो id होगी, उसको मैं कहतेता हूँ, chk, java, so, दो check boxes हमने बना लिये हैं, sorry, यहां पर होना चाहिए, add the rate of plus id, और इस तरह भी इसको id assign करेंगे, फर्दर हमें दो check boxes चाहिए, एक python के लिए match parent wrap content, और इसको text मैं assign करता हूँ, python, और इसकी जो id है, वो भी हम define कर देते हैं, chk python, so, यह अच्छी programming practice है, आप अगर check box यूज़ करते हैं, तो इसके साथ chk यूज़ करें, radio button है, तो rdb यूज़ करें, button यूज़ करते हैं, normal तो इसके साथ btn लिखा करें, ताकि आपको समझने में फिर असानी हो, code में, check box और match parent, height wrap content, और यह हमारे पास जो text इसका हो जाएगा, वो हो जाएगा, swift, और यहाँ पर इसकी ID हम बता देते हैं, इसको ID chk swift, अब चार check box हमने बना लिये हैं, इस से फर्दर नीचे हमें एक button चाहिए, जिस में text होगा show, तो आप क्या कर सकते हैं, कि इस check box से जो आप margin from bottom कर दें, margin bottom और उसको पास कर दें, 16 DP तके, इस check box के नीच से जो चीज आईगी, उसका जो gap होगा, वो 16 DP होगा, तो हमें यहाँ पर simple बटन चाहिए, match parent और height wrap content और इसको text पास कर देते हैं, text, let's say हमने इसको show का text पास कर दिया है, और इसकी ID फिला नहीं लेते हैं, यहाँ पर इसकी on click डिफाइन करेंगे, जब हम code के तरफ आएंगे, जब इसमें हम business logic एड़ करेंगे, और इस button के बाद जो है, हमें एक और text व्यू चाहिए जिसमें हम result शो कराएंगे, so, इसको भी हम इस तरह करते हैं कि margin bottom 16 dp दे लेते हैं, ताकि इस button के नीचे आप जो add करेंगे, उसका gap जो है, इस button से 16 dp का gap हो, और इसके नीचे हमें चाहिए एक text view, इसको भी हम match parent और wrap content, इसका जो text है, for the time being हम इसको result कह दे देते हैं, लेकिन यह फिर बाद में हम change करेंगे, इसका जो text size है, इसको हम increase करके, sorry, यह text style आगे, so, इसको bold कर देते हैं, और जो इसका text size है, इसको हम 25 sp कर देते हैं, और आप देख सकते हैं, कि already यहाँ पर जो gap है, वो 16 dp का है, और इसकी ID की भी हमें ज़रूरत पढ़ेगी, क्योंकि यह control भी, यह widget भी हम Java के through access करेंगे, Java की code में, इसको हम कह देते हैं, tv result, so, basically, इस lecture में, इस tutorial में, हमने just, जो interface है, user interface है, वो design किया है, और next lecture में हम, फिर यहाँ main activity में आके, इसके लिए हम code लेखेंगे, कि यह किस तरह function करेगा, so, इसके बाद जो lecture होगा, उसको लाज़मी देखें, इसकी functionality चेक करने के लिए, शुक्रिया,